Guys most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करेंगे यूपी पॉलिटेक्निक एडमिशन 2023 के बारे में। यूपी पॉलिटेक्निक एडमिशन 2023 के दौरान प्रयोग होने वाला एक महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट वो है एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट। एक्चुअल में एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट क्या होता है, इसको कैसे बनवाया जाता है और इसका प्रयोग अपने कॉलेज में एडमिशन के दौरान कहाँ पर होता है। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस की बात यह है कि आप सभी का एडमिशन इस सर्टिफिकेट के बिना नहीं होगा, यानी यह कंपलसरी डॉक्यूमेंट है। अगर आप सभी को ऐसा लगता है कि इसके बिना आपका एडमिशन हो जाएगा तो नहीं होगा। जैसे आपका आधार कार्ड कंपलसरी है, जैसे आपका मेडिकल सर्टिफिकेट कंपलसरी है, वैसे आपका एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट भी कंपलसरी है। और इसके बारे में मुझे भी अंदेशा नहीं था, जब मैं कॉलेज पर पहुँचा हूँ तब मुझे वहाँ पर सौ रुपये दे करके एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट बनवाना पड़ा, जो कि दस रुपये में भी बन जाएगा। क्लियर हो गई बात? तो अगर आप सभी के साथ ऐसा हो रहा है तो वो नहीं होगा। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। आप सभी के साथ अगर ऐसा होने वाला होता जब आप कॉलेज में एडमिशन कराने जाते तो उस चीज़ को अगर आप मेरे द्वारा पहले ही जान ले रहे हो तो वो आप सभी के लिए सबसे बेस्ट बात है। शायद आप सभी को इसके पहले नहीं पता रहा होगा। अगर आप सभी को इसके पहले इसके बारे में नहीं पता रहा होगा तो ज़रूर कॉमेंट करके बताइएगा कि आपने इसके बारे में एक्चुअल मुझे जानकारी दे दी है। तो चलिए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट एक्चुअल में होता क्या है। एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट जो होता है वो आप किसी स्टूडेंट्स, किसी जूनियर के साथ रैगिंग ना करें इंजीनियरिंग कॉलेज में, उसके लिए एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट बनाया जाता है। एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट का इंपॉर्टेंस ये है कि आपको छः महीने तक सज़ा भी दी जा सकती है और कॉलेज से बर्खास्त भी किया जा सकता है। ये सर्टिफाइड होता है। वो फिलहाल प्रोसेस जो होगा वो सब बात का प्रोसेस है। फिलहाल सर्टिफिकेट का यूज करके हमें अपना कॉलेज में एडमिशन डन कराना है। हम सबको ऐसा कुछ नहीं करना है किसी के साथ, ठीक है। अगर हम बात करें कैसे बनता है तो इसके तीन प्रोसेजेज हैं, ठीक है। तीनों प्रोसेज में सबसे सरलतम और सबसे सस्ता प्रोसेज बताऊंगा, उसको ही आप सभी यूज करिएगा, आप सभी का काम हो जाएगा। देखिए सबसे पहला टफ प्रोसेस क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। सबसे टफ प्रोसेस ये है, ये आपके तहसील से बनता है और इसका सबसे दिक्कत वाली ये बात होती है कि आपको एक से दो कॉपी की इसकी ज़रूरत पड़ती है एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट में। आपको हॉस्टल लेना है तो हॉस्टल में भी लगेगा, आपका कॉलेज में एडमिशन हो रहा है तो कॉलेज में लगेगा, यानी दो जगह पर लगना है तो इसको आपको दो बनवाना पड़ेगा। इससे आपकी दिक्कत हो जाती है क्योंकि जमा तो ओरिजिनल होगा, ठीक है। इसलिए हम सभी इस फॉर्मेट को ना यूज करें तो सबसे अच्छा रहेगा। आपको फॉर्मेट कौन सा यूज करना है, आप सभी को फॉर्मेट यूज करना है इस तरीके का वाला, ऑनलाइन वाला यूज करना है, ठीक है। ऑनलाइन वाला यूज करना है। ये आप सभी का डाउनलोड डाउनलोडेड है, ठीक है। ये आप सभी का सौ रुपये का एक स्टैम्प है, इसमें सस्ता वाला भी आता है। वो आप सभी जहाँ भी रह रहे हैं अपने साइबर कैफ़े से आप निकलवा सकते हैं। इस फॉर्मेट को यूज करने पर आप सभी इसका जो भी झेरोक्स होगा एक दो तीन निकाल करके दे सकते हैं। और ये मैंने निकलवाया था आप सभी का, ठीक है। ये भी मैं उस टाइम सौ रुपये देकर निकलवाया था जब मैं अपने मुरादाबाद में एडमिशन कराने आया था। ये मेरा पर्सनल सर्टिफिकेट था जब मैंने दिया था, ठीक है। यहाँ पर रेफरेंस नंबर भी मेंशन है और यहाँ पर मेरा नाम भी मेंशन है और आप सभी देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपका एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट बनता है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। तो एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट आप अपने साइबर कैफ़े से बनवा लीजिएगा और उसके दो तीन झेरोक्स कर लीजिएगा और आप सभी का ये एडमिशन और हॉस्टल में काम आने वाला है, कॉलेज एडमिशन और हॉस्टल में एडमिशन के दौरान काम आने वाला है और यह एक कंपलसरी डॉक्यूमेंट है। तो आप तहसील से मत बनवाइएगा, आप सभी साइबर कैफ़े से या खुद से भी वीडियोज़ वगैरह देख करके निकाल सकते हैं। तो सभी ऑथेंटिक अपडेट के लिए Telegram चैनल को ज्वाइन करना ना भूलिए, सभी अपडेट सबसे पहले टेलीग्राम पे मिल जाती है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.